नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका TC Tailor चैनल में। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे, अगर आप नए हैं और आपको सीधी सिलाई लगाना मतलब प्रॉब्लम आती है, सीधी सिलाई आपसे जल्दी नहीं लगती है, तो आपको मैं इसमें बहुत सारे तरीके बताऊंगा जिससे आप सीधी सिलाई लगाना सीख जाएंगे और वो टिप्स को अपनाएंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। मैं आपको बताता हूँ सीधी सिलाई लगाने का पहला तरीका। तो जो है सबसे पहले अगर आप लगा रहे हैं तो आप अगर शुरू कर रहे हैं तो पैर की सिलाई लगाना सीखिए। तो पैर की सिलाई में क्या है, तो देखिए पैर की सिलाई अगर आप लगा रहे हैं तो आपको सिर्फ ये चीज़ देखना होती है। पैर की सिलाई जब भी लगाएंगे तो ये चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ, ये जो किनारी होती है ये, और ये हिस्सा जो है, ये हिस्सा मतलब ये ज़्यादा कपड़े वाला जो हिस्सा होता है वो हमारा इधर ही रहता है पटले की तरफ, और जो कम हिस्सा होता है मतलब वो इधर साइड में रहता है। तो कहने का मतलब सीधा हिस्सा आप हमेशा ऐसे ही रखें जैसे हमने रखा है, कपड़ा कभी सिलें। शर्ट का सामना ऐसा नहीं है आपने इधर साइड में कर दिया और इधर साइड में कुछ नहीं है, तो इधर साइड में पटला दिया है तो इधर साइड में आपको कपड़ा रखना होता है, बाकी इधर साइड में जो भी निकलता है थोड़ा बहुत ये चीज़। तो देखिए सबसे पहले आपको लपकी सिलाई लगाना सीखना होगा, उसके बाद जो है अब लपकी सिलाई कैसे मैं वो मैं आपको बताता हूँ। तो लपकी सिलाई देखिए ऐसे आराम से लग जाती है। तो लपकी सिलाई में क्या किनारे किनारे लगाते चले जाओ, पर उसमें भी थोड़ी सी दिक्कत आती है, वो मैं अभी बताऊंगा। तो पैर की सिलाई में क्या है, किनारी छोड़ देंगे तो क्या है, आप किनारी से आपको अंदाज़ा लेके चलना है, जितनी जो किनारी छूटी है इतनी ही आपकी छूटी रहे हमेशा। तो अगर आपकी इतनी ही किनारी छूटी रही तो आपकी सीधी सिलाई लगेगी। पर क्या है इसमें दिक्कत क्या आती है वो मैं आपको बताता हूँ। ये चीज़ आप लगा रहे हैं मान लीजिए और आपसे सीधी नहीं लग रही, तो उसका कारण है आपका ये हाथ। तो ये हाथ क्या है, अगर हाथ इधर उधर ज़्यादा आप हिलाएंगे ना तो आपसे सिलाई जो है, अगर हमने ऐसा करके हाथ हिला दिया तो ये लहर मार जाएगी सिलाई, तो लहर मार जाती है। तो आपको क्या करना है, ये अपना हाथ जो है जहाँ पर रखा है, मान लीजिए यहाँ पर आपने रख दिया है, सीधी सिलाई लगाना है, तो बस आपको हाथ हटाना नहीं है और बिल्कुल ही सीधा लेके चलना है। मतलब ऐसा नहीं है फिर आपने ऐसे कर दिया, हाथ मोड़ दिया हल्का सा या कुछ भी कर दिया तो तिरछी हो जाएगी सिलाई। तो ऐसे में आपको जो है सिर्फ हाथ को अपना देख सीधा रखना होता है और ये किनारी जो है देखिए हाथ जो है ये वाला ये बिल्कुल सीधा आप रखें, जहाँ पर रखे हैं वहीं पर, मान लीजिए यहाँ पर रखे हैं सीध में तो ऐसे ही रखे रहें और ये किनारी देखते चले जाएं। और इससे आपको ये हटने लगे या कुछ प्रॉब्लम हो तो इस वाले हाथ से भी सपोर्ट ले सकते हैं। तो ऐसा करके दोनों हाथों से।
तो ये चीज़ हो जाती है। तो आपसे ये जो है ये सीधी तुरंत ही लगेगी सिलाई। पहली चीज़ तो आपको ये ध्यान रखना है। अब इसमें मेन चीज़ क्या है, ये आपका हाथ है। अब मान लीजिए आप लगा रहे हैं और हाथ आपका इधर उधर घूम रहा है बार बार, या फिर आप ऐसा करके लगा रहे हैं और धीरे धीरे आपका हाथ ऐसा करके हो गया ना, तो वो सिलाई कपड़ा जो है वो भी ऐसे ऐसे हो जाएगा धीरे धीरे। तो क्या है, आपको जहाँ पर रखना है बस वहीं पर ही रख देना है, कस के नहीं रखना होता है, क्योंकि अगर आप ज़्यादा कस के कपड़े को दबा देंगे ना हाथ से, तो क्या है कपड़ा जो है अपनी जगह पर फ्री नहीं हो पाएगा, तो उसमें भी आपकी सिलाई लहर मार जाएगी। तो आपको हल्के से बस रखना होता है कपड़ा, हल्का सा बस पकड़े रहें और सीधा लगाते चले जाएं। कस के आपको दबाना नहीं है, ऐसा नहीं है कस के आपने दबा दिया उसको, हल्के से आपको रखना होता है सीधा हाथ, और बाद में दूसरे हाथ से भी सपोर्ट ले सकते हैं। तो पहली चीज़ तो ये हो गई, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अब पहले आपको लपकी सिलाई लगाना सीखना होगा, लपकी सिलाई तो आप किनारे किनारे, उसके बाद जो है ये पैर की सिलाई इस तरीके से, जब आपकी पैर की सिलाई सीधी लगने लगे साफ़ सुथरी, फिर आप थोड़ी बड़ी सिलाई लगाएं, जैसे कि हम यहाँ पर लगा रहे हैं। अब यहाँ पर आपको कैसे लगाना है, देखिए मान लीजिए आप शर्ट में लगा रहे हैं, सीधा सीधा हिसाब है। ये पटरी में जो, अब इसमें तो नंबर है नहीं, क्या है इसमें नंबर पड़े होते हैं पटरी में, तो मतलब जो है पटरी में नंबर पड़े होते तो ज़्यादा आसानी रहती है, पर जो है नए लोगों के लिए, पर फिर भी नहीं पड़े हैं तो कोई दिक्कत नहीं। ये चीज़ आपकी जो पटरी की किनारी होती है, अब देखिए ऐसे तो आपको सीट में पता नहीं चलेगा कि किस तरीके से जो है कहाँ पर सीधी सिलाई जा रही है, क्योंकि आपसे तिरछी भी हो सकती है। तो इसमें दो तरीके आपको अपनाना होंगे। अब पहला तो होता है, देखिए ये चीज़ जो है ये पट, पटरी का मतलब ये इतना हिस्सा आपका छुटा हुआ है, तो आपको इतना ही रखना है। तो ऐसे में आपको क्या कर सकते हैं, आप यहाँ पर जो है सीधा निशान लगा सकते हैं यहाँ पर, कि हमारा कपड़ा हमेशा यहाँ से ही निकलना चाहिए। मान लीजिए यहाँ से आपको सीधी सिलाई लगाना है तो यहाँ से ही निकलना चाहिए। तो मशीन में आप यहाँ पर निशान लगा लें, या फिर पटले पे कहीं पर भी मतलब निशान लगाएं तो लगा लें, वरना जो है इस पटरी से भी, क्योंकि आप बार बार निशान लगाएंगे तो आपका टाइम वेस्ट होगा। पर जो है आप नए हैं तो थोड़ा बहुत एक दो दिन आपको सीखना होगा, लेकिन उसके बाद जो है आपको पटरी से देख के ही चलना होगा। और जो है ज़्यादा लंबी अगर सिलाई है ना ही आई, या फिर आप सीधी बिल्कुल लगाना चाहते हैं तो इंची टेप से कपड़े को भी नाप सकते हैं। एक इंच एक सूत है तो यहाँ पर भी एक इंच एक सूत, तो आपने इस तरीके से यहाँ पर भी एक इंच एक सूत, तो इस तरीके से आप थोड़ी थोड़ी दूर पर निशान लगा लें, उसके बाद लगाएं। और जब आप थोड़ा सीख जाएं, मतलब निशान लगाने सीधी लगने लगे, फिर उसके बाद जो है फिर ऐसे ही लगाना सीखें। अब ऐसे कैसे, तो आप पटरी का एक अंदाज़ा ले लें। देखिए पटरी यहाँ पर है, मान लीजिए कपड़ा आपके यहाँ पर चल रहा है साहिल के पास, ऐसे करके मैं आपको दिखाता हूँ, जो साहिल लिखा हुआ है यहाँ से आपको कपड़ा निकला, तो आपको जो है बस साहिल और ये चीज़ आपको हाथ सीधा रखना, जैसा कि हमने बताया था, और इस वाले हाथ से तो सपोर्ट में लेके बस साहिल पर सीधा ही लेके चलना है, ऐसे करके ऐसे करके।
तो ऐसा करके लेके चलेंगे तो आपकी सीधी बिल्कुल लगेगी। अगर आपने इधर उधर साए इधर मान लीजिए यहाँ पर चल रहा, फिर आपका एकदम ऐसा करके हो गया या फिर ऐसा करके लहरी आ गया, गड़बड़ हो जाएगा। तो पटरी से आपको देख के चलना होता है सीधी सिलाई में। बाद में जब आप काम करने लगते हैं ठीक से, फिर तो आपको कोई दिक्कत ही नहीं, वो अपने आप ही लगने लगती है सीधी सिलाई। पर नए लोगों में क्या होता है, ये चीज़ आ जाती है दिक्कत, तो वो उन्हें जो है प्रॉब्लम होती है। तो इस वजह से आप जो है इसमें दिक्कत आ जाती है। अब मेरी बात करें तो मैं तो इसको आसानी से लगा सकते हैं, पर जो है अब देखिए मैं आपको लगा के दिखाता हूँ बीचों बीच में। अब देखिए हमने यहाँ पर लगाई, ठीक है। तो अब हम किसका अंदाज़ा लेंगे, एक तरीका से इसका ले लेते हैं, मतलब हमें, या फिर ये बुंद के रखी हैं इनका भी ले सकते हैं। और फिर हमें अंदाज़ा लेने की ज़रूरत भी नहीं, क्योंकि हम जो है पहले से ही काम करते हुए हैं, तो हम सीधी सिलाई ऐसे भी देख के आसानी से लगा सकते हैं। पर क्या है आपको बताना ज़रूरी है, अगर चौड़ी सिलाई लगा रहे हैं। पैरिक सिलाई तो हमने बता दिया है आपको, बूट्स के किनारे लेके चलना है। या फिर अगर आप जो है मान लीजिए दूसरी सिलाई लगा रहे हैं, अभी एक सिलाई आपकी लगी हुई है तो दूसरी सिलाई आपको इसके पड़ोस में लगाना है, तो आपको बूट के हिसाब से देख के चलना होगा कि बूट के कितनी दूर पे हमारी सिलाई दूसरी चल रही है। तो समझ गए ना। तो ऐसे ही अब देखिए अब हम लगाते हैं। अब देखिए हमारे दोनों हाथ बिल्कुल हिल नहीं रहे हैं। अगर आप हाथ हिला देंगे ना अपने तो आपसे टेढ़ी ज़रूर हो जाएगी सिलाई। तो देखिए इस तरीके से हमने बिल्कुल sidhi Silai लगा दी है। तो मतलब आपको ऐसे ही लगानी है सिलाई, ये चीज़ें देख के ही लगाना होता है। अगर ये चीज़ें नहीं देखेंगे ना तो आपकी टेढ़ी ज़रूर हो जाएगी, क्योंकि आपको कोई अंदाज़ा ही नहीं है कहाँ पर से कहाँ तक सिलाई लगाना है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से इसको लगा सकते हैं। दोस्तों जानकारी ये पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर पहली बार आएँ तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। चलती है, फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।